त्रिहार जेल में दिलिस सरकार के मंत्री सतेंद्र जेन के मसाँज पर नया खुलासा हुआ है जेन को मसाँज देने वाले के पहचान रिंकू के रूप में है जो रेप आरोपी, बीजेपी ने इसा शहजाद पुनावाला ने ट्वीट करके यारोप लगाया आपने कहा था कि जैन मालिश नहीं बलकि जेल में फीजियो थेरोपी करा रहे थे पिछले दिनों BJP ने तीन दिन का जेल का विडियो जारी करके आपको घेरा था उस विडियो में सतेंद्र जैन थेरोपी मसाज या मालिश कराते दिख रहे हैं और आपने इसे जैन के इलाज का हिस्सा बताय था इसके बाद अब विडियो वार की नई सीरीज सामने आ रही है जिसमें बीजेपी सीधे सवाल कर रही है कि रेप आरोपी मसाज कर रहा है सीधे के जिवाल से इस पर जवाब मांगा गया है तो तिहार जेल में सतेंद्र जैन के मसाज का ये पूरा मामला एक बार फिर से जोर पकरता हुआ ये तब गर्म आया जब ये विडियो बीजेपी के तरफ से जारी किया गया था तो मसाज देने वाला फिजियो थेरपिस्ट नहीं है ये बीजेपी कह रही है क्योंकि जब ये विडियो सामने आया था तो आम आदमी पार्टी के तरफ से ये सफाई दी गई थी कि फिजियो थेरपी हो रही थी उस समय जो विडियो बीजेपी ने जारी की लेकिन अब बीजेपी का कहना है कि मसाज देने वाला कोई फिजियो थेरपिस्ट था ही नहीं वो एक रेपिस्ट है अरविन केजडिवाल जी जिसको कटर इमानदार कहकर उसका बचाव करते हैं सबसक्राइब कुषा ने पांच में जेजल से रहत नहीं मिले है कोट के दो़ारा कोट ने यह पाया है कि हमाले कर रहे थे कोट ने उनने जेजल में रखा है पर नंत् Housing ने के बदले वहां पर उनको कोई भी राज ना उगल दे और दूसरी बात वहाँ पर मंत्री रहते हुए, अपने मंत्री पद का दुरूप्यों करते हुए मसाज भी करवाते हैं और वसूली भी करते हैं तो बीजेपी का कहना है कि मसाज देने वाला कोई फीजो थेरेपिस नहीं है, सतेन रिजयन को मसाज देने वाला रेप के आरोपों में जेल में है, नाबालिक से रेप का आरोप उस जो शक्स मसाज कर रहा है उस पर है और ये अब तस्वीर के तौर पर बीजेपी ने जारी कि और सीथे तौर पर आम आदमी पार्टी को घिरते हुए बीचे पी तो कुल मिलाकर जिस तरीके से ये पूरा मामला सामने आया है अब दिखा रहा है कि रेव कारोपी कर रहा था जैन के मालेश अब ये बड़ा सवाल यहां सामने आता हुआ दिख रहा है और इसी के इर्दिगिर्द अब जवाब भी देना होगा यहां पर आम आदमी पार्टी को क्योंकि पहले जब ये वीडियो सामने आया था तो ये वीडियो को लेकर आम आदमी पार्टी के तरफ से ये कहा गया था सुनिल जी सबसे पहले आपसे समझना चाहूंगी कि क्या ऐसा मुम्किन है कि कोई एक शक्स इस तरीके से लाब वहाँ पर उठा पाए किसी भी आरोपी से इस तरह मसाच करा पाए ये तमाम सवाल सर अब उठ रहे हैं इस वीडियो के सामने आने के बाद ल Lazgar चेता है कि हों फीजीो थेरैपिस नहीं बेखाइदा रेप का एक अरोपी जिससे मसाज करवा रहे ग рукा उलमें और ने आपको पहले दीनी जब आफेसे बीडिया था तो मैंने आपका बद रहा है कि जो हैं अग्याब कि उसको मजा मसाज अच्छी करनी आती है तो उसमें ये निए निदेखा-जाता है कि वह किस ओफेंस में अगर वुपनी सब्सकी अ धे रहे तो सर्वशी तो ये क्यशे लगता निक उसके बाद भी हम departments कोकिछा होता हूँ कि ये पॉकिफो में ने स跟 थार चेस में था जैसे कई आपधर मैंने देखता है रहते हैं टेरिस्स कहते हैं कि वो यह एलेक्ट्रोनी का काम बड़ा अच्छा कर रेते हैं, तो यह जनली ओफेंस देखाने जाते हैं, जनली उसकी सरीषीज के ओपर ध्यान गे जाता है, यह जेल की प्रैक्टिस है, बेश्चिक इल्लीगल है. दो सयोगी भी इसलिक हमाई साथ जुड़ चुके हैं, उनसे भी हम बात चीत करेंगे, हमान्शू हमाई साथ है, कुमार कुनाल भी हमाई साथ हमाई सयोगी इस वक्स जुड़ चुके है, कुमार कुनाल, यह बड़ा आरोब BJP के तरफ से की फीजो थेरपी की बात आप कर रहे बिल्कुल और यह एक बड़ा संगीन आरोब भी है, क्योंकि अगर इस तरीके का मामला है, कि एक आरोबी जो की इस तरीके के मकाल दे रहा है, तो जेल मैनुवल का सब्सक्रे बड़ा उलंगन है, और इसलिए अगर उनका मेडिकल कंडिशन भी है, सते इंडर गैन का, जिसम और सत्यता जिस तरीके से जेल के तोर्टेज है, वो कंपर्म कर रहे है, तो यह इनिशित तोर पर एक बहुत संगीन मामला है, और इस पर जो कारवाई है, वो तो होगी ही, यासी तोर पर यह आम आदमी पार्टी के लिए बड़ा मुश्किल दौर है, क्योंकि इसे पहले मन कोई मेडिकल सुविधा उटलब कराई जा रही है, तो उस पर आपकी क्यों है, बीजेपी को, तो यह अगर सत्यता है, इसमें कि यह कैदी है, और इसमें भी इतने गंबीर आरोफ है, जिसमें पॉक्सों है, रेट की भी धाराये हैं, तो क्यों ऐसी जरूरत पड़ी और क्य ज्यादा तरीके से इसको विपक्षी पार्टियां बीजेपी और कॉंग्रेस ले उठाएगी, तो यह कई तरीके से हम आजमी पार्टी को इस पर जवाब देनी की जरूरत है, सियासी तोर पर भी, और साथी साथ, तो कि सतेहिंद्र जैन ने अभी मंत्री पर से इसकी पार और पहले जेल मंत्री भी रहे चुके हैं, तो कहीं न कहीं, उनके क्या प्रभाव की बज़े से ऐसा हो रहा था, इस पर भी जवाब जरूर देना था हिमाशू, देखे, बड़ा सवाल तो यही है, कि एक तो वो मंत्री अभी भी बने हुए है, तब जब वो अभी जेल में है, अब ऐसे इसी घटना है, ऐसे सी वीडियो सामने आ रहे है, जिसके बाद और आरोप लगा रहे है, लग रहे है, लेकिन यहाँ पर आदमी पार्ट जेन के उपर जो आरोप लगे है, वो पूरी तरीके से निराधार है, और इसे एक पुराने मामले से जोड़ के बताए जाता है, तो यह आब आदमी पार्टी लगाता स्वातेंद्र जेन का बचाव करती है, और जब एडी ने इस बात की शिकायत की थी कोट में कि अंदर ज विधाय मिल रही है,